नमस्कार, आप लाइव सिटीज देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। बिहार विधानसभा चुनाव में किस पार्टी और किस गठबंधन के बीच कांटे की टक्कर होने जा रही है, ये तो कहना मुश्किल है, लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि चुनाव से पहले बयानबाजी के द्वारा कांटे की टक्कर हो रही है, चाहे वो महागठबंधन के नेता हो या फिर bjp के नेता। लेकिन फिलहाल bjp के नेताओं की अगर हम बात कर लें तो वो राजद पर लगातार हमले बोल रहे हैं, बड़े बड़े हमले बोले जा रहे हैं। इससे पहले हमने आपको अपने वीडियो में दिखाया था कि देवेंद्र फडणवीस ने किस प्रकार सीतामढ़ी में अपने विरोधियों पर यानी कि राजद पर और तेजस्वी यादव पर कैसा हमला बोला और क्या क्या आरोप लगाए। तो अब हम बताने जा रहे हैं कि bjp के एक और बड़े नेता की, और वो कोई और नहीं बल्कि बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी हैं, जिन्होंने तेजस्वी यादव को लेकर बड़ा बयान दिया है और ये तक कह दिया है कि अपने पिता लालू प्रसाद यादव की ही तरह तेजस्वी यादव की बाकी की जिंदगी भी जेल में कटने वाली है। आप बने रहे वीडियो के अंत तक, हम आपको बताने जा रहे हैं पूरी खबर के बारे में और ये भी बताएंगे कि अब उसके बाद सियासत में किस तरह से घमासान होने वाला है। बिहार चुनाव जैसे जैसे परवान चढ़ रहा है, आरोप प्रत्यारोप का दौर और तेज होता जा रहा है। इसी क्रम में उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के द्वारा नॉमिनेशन में दिए गए हलफनामे को लेकर जोरदार हमला बोला है। सुशील मोदी ने कहा है कि तेजस्वी ने अपने संपत्ति के ब्यौरे में बहुत कुछ छुपा लिया है और उन्होंने गलत जानकारी दी है। सुशील मोदी ने यह भी कहा है कि तेजस्वी ने अपने हलफनामे में बताया है कि उन्होंने 4 करोड़ 10 लाख का ऋण किसी कंपनी को दिया है। सवाल यह है कि इतने पैसे उनके पास आए कहां से। सुशील मोदी ने कहा कि रघुनाथ झा और कांति सिंह से गिफ्ट में मिली संपत्ति को खरीद की संपत्ति बताई है। कांति सिंह ने पटना के चितकोहरा में G+2 मकान गिफ्ट दी थी। गोपालगंज के 2 मंजिल मकान में एफिडेविट में केवल ग्राउंड फ्लोर दिखाया गया है, जो संपत्ति गिफ्ट में मिली है, जबकि एफिडेविट में इसे 2005 में खरीद किया गया बताया गया है। सुशील मोदी ने पूछा है कि आखिर तेजस्वी में क्या योग्यता थी जिसके बलबूते वो करोड़ों के मालिक बन गए। सुशील मोदी ने यह भी कहा है कि लालू प्रसाद यादव की जिंदगी का बड़ा हिस्सा जेल में बीता है और तेजस्वी यादव को भी लंबे समय तक जेल में ही रहना पड़ेगा। बड़ा बयान दिया है सुशील मोदी ने तेजस्वी यादव को लेकर के। बता दें कि राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे तेजस्वी यादव ने बुधवार को वैशाली के राघोपुर निर्वाचन क्षेत्र से अपना नामांकन दाखिल किया था। इस दौरान उन्होंने जो शपथ पत्र दिए उसके अनुसार उनके पास कुल 5 करोड़ 88 लाख रुपए से अधिक की चल और अचल संपत्ति है। एफिडेविट के अनुसार तेजस्वी यादव के पास नकद 1,20,000 रुपए हैं, जबकि चल संपत्ति का बाजार मूल्य 4,73,20,061 रुपए और अचल संपत्ति का कुल वर्तमान बाजार मूल्य 1,15,70,000 रुपए है। तेजस्वी यादव ने शपथ पत्र में दिल्ली के आरकेपुरम स्थित डीपीएस स्कूल से 9वीं पास करने की जानकारी दी है और उनके पास कोई वाहन नहीं है।
तेजस्वी ने अपने एफिडेविट में उनके ऊपर चल रहे 20 मुकदमों का जिक्र किया है, जिसमें सीबीआई के अलावा कोविड काल के भी केस शामिल हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अब सुशील मोदी तेजस्वी यादव के एफिडेविट को लेकर हमलावर हो गए हैं। यूं कह सकते हैं कि bjp ही पूरी की पूरी राजद के कुनबे पर हमलावर हो चुकी है। और फिलहाल सुशील कुमार मोदी का बयान इसलिए बड़ा हो जाता है क्योंकि उन्होंने बड़ी बात कह दी है और कहा है कि लालू प्रसाद यादव की ही तरह तेजस्वी यादव के बाकी की जिंदगी भी जेल में कटने वाली है। अब देखना यह होता है कि इस पर भी राजद की क्या प्रतिक्रिया आती है। देर सवेर ही सही, लेकिन तेजस्वी यादव भी इस पर प्रतिक्रिया देंगे और बताएंगे कि सुशील कुमार मोदी के ये आरोप आधारित हैं या फिर निराधार हैं। आप बने रहे लाइव सिटीज के साथ। बिहार चुनाव से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरें हम आपको बताएंगे, लेकिन उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। इसके अलावा आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।